जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं एक बार फिर से बिहार की तरफ। दोस्तों, कुछ दिन पहले ही बिहार में बिजली विभाग के लिए 2600 पदों का नियमित यानी कि सरकारी नौकरी का अपडेट आया था और आप लोगों ने इसका फॉर्म भी भरा होगा। इसके बाद लगातार वैकेंसीज के अपडेट आने शुरू हुए। बीच में इलेक्शंस आ गए, लोकसभा के इलेक्शन हुए, लेकिन जब लोकसभा के इलेक्शंस ख़त्म हुए हैं तो लगातार सरकार जो है नौकरियों के ऊपर चर्चा कर रही है, यानी कि आने वाले आगामी दिसंबर 2024 तक बहुत सारी वैकेंसीज अपडेट होकर आने वाली हैं। जिनमें से अगर हम बात करें तो आज मैंने एक सुबह एक वीडियो भी डाला है आप लोगों के लिए, जहां पर हेल्थ डिपार्टमेंट से रिलेटेड भी वीडियो बनाया है और वहां से भी वैकेंसीज आने वाली हैं। तो इस वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। लेकिन अब सबसे इम्पोर्टेंट उनके लिए है जो छात्र यहाँ पर बिहार में पुलिस विभाग की नौकरी के लिए इंतज़ार कर रहे थे। अब आपको बता दें कि Bihar Police में अभी बहुत सारे ऐसे पोस्ट हैं, जैसे कि सिपाही का ही पद देख लें अगर हम, तो अभी इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों की बहाली का प्रक्रिया प्रक्रियाधीन है। अभी उसका एग्ज़ाम होना है, अगस्त महीने का डेट शेड्यूल किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर दरोगा की बहाली का लगभग 2000 पद का नोटिफिकेशन आने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ड्राइवर की वैकेंसीज भी है, जहाँ पर 2800 पदों की टोटल वैकेंसीज के अपडेट आने वाले हैं। यही नहीं बल्कि डायल 112 में भी ड्राइवर की वैकेंसीज के भी अपडेट आने वाले हैं। कुछ दरोगा के पोस्ट और कुछ सिपाही के पोस्ट यहाँ भी दिए जाने वाले हैं। तो अब इन सभी चीज़ों को लेकर भी न्यूज़ अपडेट आने शुरू हो चुके हैं और जो भी छात्र 10वीं पास हैं, 12वीं पास हैं या फिर अगर आप ग्रेजुएशन हैं तो आप अपनी परीक्षाओं की तैयारी में लग जाएं, क्योंकि यहाँ पर आपको बता दें कि इस साल लगभग 45,650 पदों की बहाली होने जा रही है। जी हाँ, 45,650 पद, यानी कि ये सभी पदों को मिलाकर मैं अगर बात करूँ यहाँ पर बिहार में पुलिस विभाग की, जहाँ पर 21,391 तो प्रक्रियाधीन है, सिपाही का ये बहाली अभी लंबित है जो कि अगस्त महीने में इसका एग्ज़ाम होना है। अच्छा, नए पदों में अगर हम बात करें तो 24,269 पोस्ट बचते हैं। फिर इसके अलावा तो नए पदों के लिए बहाली को लेकर गृह विभाग और वित्त विभाग की मंजूरी मिल चुकी है और इसके बाद जल्द ही आपको रोस्टर तैयार करके संबंधित आयोग को भेजा जाएगा। यानी कि जो भी जैसे कि अगर सिपाही की बहाली है तो वो सी एस बी सी कराएगी, अगर दरोगा का बहाली है तो वो बी पी एस एस सी कराएगा और अगर ड्राइवर की वैकेंसीज हैं तो वो सी एस बी सी कराएगी। तो ऐसे में उन सभी जो भी विभाग हैं, जो भी कमीशंस हैं, उनको ये सारा चीज़ भेजा जाएगा। इस साल बहाली को लेकर कुल अगर देखा जाए तो 24,269 पदों में से लगभग 19,469 पद सिपाही के आने वाले हैं। ये पद अलग से हैं। देखिए, 21,391 तो चल ही रहा है, इसमें 19,469 जो है 2024-25 के लिए ये रखा गया है।
अब क्या ये बहाली आ पाएगी इस साल? तो सबसे बड़ा सवाल है। देखिए, चूँकि इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पद की जैसे ही यहाँ एग्ज़ाम होंगे, उनका पीटी होने के बाद पीईटी का एग्ज़ाम होता है, यानी कि फिजिकल टेस्ट होते हैं। अब फिजिकल टेस्ट होने के बाद इनको ट्रेनिंग दी जाती है। तो क्या 40 से पैंतालीस हज़ार लोगों का यहाँ पर फिजिकल एक साथ हो पाएगा? ये असंभव है। तो आपको बता दें कि ये उन्नीस हज़ार चार सौ उनहत्तर की बहाली का पीटी एग्ज़ाम यानी कि जो सीबीटी एग्ज़ाम है, जो आपका फर्स्ट एग्ज़ाम है, सॉरी प्राइमरी एग्ज़ाम है, प्राइम प्रीलिम्स एग्ज़ाम है, तो वो एग्ज़ाम को ले लिया जाएगा और इसका पीईटी जो होगा वो अगले साल 2025 में करवाया जाएगा। तो ये जब तक कि इसकी ट्रेनिंग कंप्लीट नहीं हो जाती है इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पद की। अब आते हैं दरोगा की बहाली के ऊपर। क्या दरोगा की बहाली जो है 2000 जो आने वाली है वो आ जाएगी? अभी आप लोगों को पता होगा कि 1275 पदों की बहाली का जो है फिजिकल चल रहा है। अब महिलाओं का फिजिकल चल रहा है, उसका फिर लिस्ट धीरे धीरे आना शुरू हो चुका है और कितने लोग अंदर हो रही हैं, कितने लोग बाहर जा रही हैं। और बिहार में 1275 पद में जो लोग सेलेक्ट हुए हैं उनका यहाँ पर पीटी हो चुका है, मेंस हो चुका है, अब यहाँ पे फिजिकल चल रहा है। अब जितने भी लोग यहाँ पे सेलेक्ट होंगे 1275 में, वो लोग जाएंगे ट्रेनिंग पे और ये ट्रेनिंग जैसे ही कंप्लीट होगी तो आपको 2000 पदों के लिए ये बहाली दरोगा के लिए दे दी जाएगी। अब 2000 पदों की बहाली का जो नोटिफिकेशन है वो संभवतः अगस्त या सितंबर महीने में जारी कर दिया जाएगा। क्योंकि क्या है कि इनकी ट्रेनिंग होते होते जनवरी फरवरी आ ही जाएगा और अगस्त सितंबर तक इसका जो है नोटिफिकेशन आएगा और अक्टूबर नवंबर में इसकी मोस्ट प्रोबेबली एग्ज़ाम ले लिए जा सकते हैं। तो ये अभी जो भी है न्यूज़ अपडेट है, ऑफिशियल डेटा जो भी आएगा हम आप तक साझा करेंगे। क्योंकि इसका रोस्टर अभी तक भेजा नहीं गया है, रोस्टर तैयार करके संबंधित आयोग को भेजा जाएगा बोला जा रहा है। तो मैं जो भी और चीज़ें आपको बता रहा हूँ वो ऑथेंटिक ही बताऊंगा, ऐसा नहीं कि अब मैं बोल दूँ आप लोग यहाँ बोले कि सर आप तो बोले थे। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगस्त या सितंबर में इसके नोटिफिकेशन आने की प्रबल संभावनाएं हैं और अक्टूबर नवंबर में इसके पीटी एग्ज़ाम हो जाएंगे। दिसंबर लास्ट लास्ट तक इसका मेंस एग्ज़ाम लिया जाएगा इन 2000 पदों का। अब जैसे ही मेंस एग्ज़ाम होगा तब तक इनका जो है ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा 1275 वालों का, फिर इनको ट्रेनिंग के लिए अप्रैल तक भेज दिया जाएगा। तो ये सारी जानकारी है दोस्तों। वहीं पे अगर हम बात करें दोस्तों एक और पोस्ट की, जो कि लगभग 2800 पदों का सिपाही चालक का वैकेंसी आने वाला है। अब ये 2800 जो पोस्ट हैं, अभी देखिए बता दें आपको कि डायल 112 में भी आपको ड्राइवर के पोस्ट के लिए आमंत्रण किया जाता है।
फिर ड्राइवर के लिए इतनी बड़ी संख्या में बहुत सालों के बाद ही बहाली आ रही है। तो सबसे पहले तो इसका जो पैटर्न है वो भी बिल्कुल सिपाही भर्ती की तरह है। इसमें एक पैटर्न आपका बढ़ जाता है। पैटर्न क्या बढ़ता है तो ड्राइविंग आपसे चलवाया जाता है, आपका टेस्ट लिया जाता है। अगर आप उसमें सफल होते हैं, आपके पास लाइसेंस होता है, तो आप जो है यहाँ पर ड्राइवर के पोस्ट के लिए योग्य होते हैं। तो ये जानकारी आप समझिएगा। अब यहाँ पे पीटी एग्ज़ाम होगा, वैसे ही जैसे कि बिहार सिपाही का होता है। तो ये चौबीस हज़ार दो सौ उनहत्तर में ही अट्ठाईस सौ पोस्ट आपका ड्राइवर का सुरक्षित रखा गया है, जो कि इसमें से दिया जाएगा, और दो हज़ार दरोगा का दिया जाएगा, जो कि उसके समकक्ष रहेंगे। और भी जैसे पोस्ट होते हैं, जैसे दरोगा के अलावा एक्साइज वगैरह दरोगा का हो गया, या फिर कुछ विजिलेंस में भी दरोगा का बहाली आता है, तो वो भी एक एक दो दो पोस्ट जोड़ के दिया जाएगा यहाँ पे, तो इसके समकक्ष रखे जाएंगे। अच्छा, Bihar Police मुख्यालय के मुताबिक सूबे की बढ़ती जनसंख्या और डायल 112 की आवश्यकताओं को देखते हुए गृह विभाग ने बीते साल Bihar Police के लिए करीब करीब पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तिरपन तैंतालीस पदों का सृजन किया था, जिसमें से अभी फ़िलहाल जो है उनचास हज़ार चार सौ सैंतालीस पदों में से चौबीस हज़ार दो सौ उनहत्तर पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू की जानी है। तो ये प्रक्रिया है अपडेट दोस्तों यहाँ पर बिहार सिपाही भर्ती और दरोगा भर्ती को लेकर, जो कि हम आप तक साझा कर रहे हैं। अब जो भी छात्र इनकी तैयारी में हैं या तैयारी में लगना चाहते हैं, उनको मैं बता दूं कि आप हमारे चैनल YT Education को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे। वहाँ पे जल्द ही आप लोग को उनके मॉक टेस्ट अवेलेबल करवाए जाएंगे, जो कि आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी होंगे। तो अभी के लिए तो इस वीडियो में इतना ही, और Education Key86 का एप्लीकेशन Download कर लीजिएगा, जहाँ पे आपको इनके मॉक टेस्ट ऑलरेडी हैं पुराने, वो आप देते रहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले अपडेट के साथ। जय हिंद।